हेलो स्टुदेंट्स, वेल्कम बेक टो अवर चैनल, स्टुदेंट्स जैसे कि मैं इससे पहले आपको ग्रैमर पर टैंस सब्जा दी है, अब मारा नेक्स टॉफिक बोर्ट पर आप देखेगी नरेशन है, वो आज स्टार्ट होने जा रहा है, त्रेंट्स इससे आप मैंने द आप देखा है, बहुत से बच्चे जो आएं, वो डरेशन से बहुत डरते हों, कहते हैं मैंनम हमें चल्दी से ररेशन समझ में नहीं आते हैं, हम घठी लगते हैं, एक्षिली ऐसा होता है, कि आपने रूल्स को डंग से फॉलो नहीं करते हो, ररेशन के साइटिंग में जो और रूल्स को समझे के, तो नरेशन से जादा एजी कुछ भी नहीं, बहुत एजी है यह, आपने बस प्रॉपर तरीके से इसे देखना है वीडियो को, और इनके जो रूल्स से उन्हें समझना है, तो आपको नरेशन भी समझ में आते हैं, और आपको उच्छ से सहीं करने लिए, ओके स्ट्रेंग्स, आमेने जैसे कि नाइंद में भी आपको नरेशन समझाय हुए थे, तो कुछ उससर में समझ आ रहे हैं, उन्हें कुछ आपको आप समझ में आ जाएंगे, तो आपने प्लीज वीडियो जो भी आपको पहिजी जा रहे हैं, उसे पूरी देखिए और बार-बार देखिए, जिसे कि आपको ये अच्छे से समझ में आ सकी है, यह निकि एक बार वीडियो को देखा, आपको फूर्वर्ट करते गए, आपको बार बार देखिए हैं, ऐसा नहीं है, आपको भी देखिए, स्कूल चलनी रहे हैं, घत्वे ओना है रहे हैं, आप आपने online study को पूरे ध्यान से करना है, वीडियो को आपने प्रॉपर फुल वीडियो देखिए हैं, और बार बर देखिए हैं, आज हम narration स्टार्ट करेंगी, वो किस रहे हैं, चलिए, स्टार्ट करते हैं, बेसे की narration, यानि एक पोटे speech, आप देखिए हैं, इसके दो पार्ट एक direct speech और एक indirect speech, ठीक है? डारेक्ट speech यानि कि जो किसी के द्वारा कही हुई बात को उसी रूप में कहा जाए, तो वो कहलाता है direct speech और indirect speech होता है, जब किसी की कही हुई बात को हम अपने शब्दों में convert करके कहते हैं, तो वो कहलाती है indirect speech सारा से किसी का इस डारेक्टी स्पीच को हमें इन डारेक्टी स्पीच में बदलना है यानि किसी की कहीं भी बात को मैं अपने शब्दों में कहना है अब डारेक्टी स्पीच में आप देखेगे She said I am busy ओके आप आप एक्जाम लेके उसने कहा था कि I am busy, मैं busy अब उसे कह था कि I am busy अब यह उसने कह था कि, मैं busy अब इसने कह था कि, पोई था कि अब आप इसने कह था कि हूँ busy की this रोह था का था कि, वह busy की so She said that इसने कह था कि, She was busy she was busy की, teh to, what was today वह ब्जस्त थी हो एक हमारी बैस्टीत और यह होंगे जो उसमें सही है वो ही नहीं है, इस language को अपनी language में जब चेंज करके लिखते हैं, तो वो ही कहला आते हैं, direct और indirect speech, आप यहां पर देखेंगे, कि she said, यहां पर है कोवा, मटड़ कोवा, I am busy, philosophic मटड़ कोवा बल, तो यहां पर है कोवा है, नगड़ कोवा है, तो भीज़ प नगड़ा, आप लेकि जब रते हैं, जब हम direct से indirect speech में जते हैं, को घुखते हैं, यहां जब हम direct से indirect speech में जाते हैं, तो जो हमारा ком को म हम अट आते हैं, तो रही अनट से जोटे हैं, ठैट हमारे आपका conjunction हो जाते हैं, दूसरी इन उसके बार, आप देखिए कि एक TENS भी चेंज हो रहा है, N की जबे बाश, तो हमारे TENS भी चेंज होते हैं, वो भी हमें देखना है, उसके साथ साथ हमाद देखिए कि आई की जगेपन, या शी आ गया, तो PRONOUN भी चेंज होते हैं, ठीक है, अमारे जाने कोमाइबर्टर क प्रोणाओन होगा और प्रोणाउन भी चैंज होगा तीछ चैंजे अभी आप समझेंगे कोमा इंवर्टर-, चोमा ढाकर अप्रोणाओन रहते द्नाज़ाना है और टैस चैंज करना है उसके लाज़ा आपड डेरी टेवेस साइड थे इस साइट यहाँ पर चेंग नहीं हुआ Okay students, इतना आपको समझ में आगया होगा, आई हो पाटने अच्छे समझा होगा चले एक बार से रखें Narration में two parts होते हैं Direct Speech और Indirect Speech कितने parts? Two Direct Speech और Indirect Speech Direct Speech और Indirect Speech को होता है जिसमें किसी के द्वारा कही हुई बात को उसी शब्दों में लिखा जाए उसी रूप में लिखा जाए तो वो क्या कहलाती है? Direct Speech और Indirect Speech को हम से दिए जब किसी के कहुए शब्दों को हम अपनी शब्दों में तब्दील करके लिखते हैं आई इन दिजू, जो she said का इस्टा इन्वर्टट कोमा से परी रहा, वो कहलाता है reporting 1, क्या कहलाता है ये, reporting 1, जो ये है she said, ये कहलाता है reporting 1, और जो कोमा, इन्वर्टट कोमा में 1 हमारा रिस्टा है, वो कहलाता है reporting 1, ठीक है, जो इन्वर्टट कोमा के अंधर उकंदर, वो क्य बहुते हैं और रेपोर्टिंग वर्ड का सब्चेक जो शुरुवात से पहले होता है रेपोर्टिंग वर्ड का सब्चेक्ट वर्म ना गीरूई हो, फिडन हो, तो उसे हो मी मान के चल जाए, she said to me, ठीक है, तो ये subject और ये इदर जो set के बार होगा, वर्म, और इससे के लगा reporting वर्म, और इन्वेटर पोमक इससे के लगा reporting speech, okay, clear हो जाए, आप हमारा किसमें चीज़ जाए, अकब यहां reporting वर्म में set गया तो sad ही रहेगा, लेकिन अगर sad 2 दिया है, अगर sad 2 दिया है, तो वो किसमें चीज़ हो जाएगा, वो toled में चीज़ जाएगा, अगर sad 2 दिया है, तो वो toled में चीज़ होगा, अगर sad 2 दिया है, तो वो toled में चीज़ होगा, अगर sad 2 दिया है, अगर she sad, या she sad, sad या sad दिया से नूदी हो तूदी हो जाए टो टैल और से नूदी हो जाए तो टैल जोजाए और दो टैल सुझाए गार यह हम रेपोर्टिंग वर बारे वे बात क्या दोगा यह होगया चाहिए हमारे आपर स्कार्ट करें, सबसे पहले चाहिए हमारे सेट को होगा, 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 सेट को करते हैं, inverted coma को अटाकर हम that का तुल करते हैं, यह example देखर है न, inverted coma को अटाचन ने that का प्रेयो किया, उसके बात change of persons, अब यहां कर नो यह person होते हैं, जो आपने प्रोना होते हैं, इन में क्या change हो, का आप देख आए यहा I का क्या हो रहाए, ता she, change of person, इनके भी rule होते हैं, दे फर्स पर्सन की जो प्रोनाव होते हैं, फर्स पर्सन की प्रोनाव होगे I और V, यह रिपोर्टिंग वर्ग के सब्जेक्ट के अंसार, यानि रिपोर्टिंग वर्ग के सब्जेक्ट के अंसार बदलते हैं, ठीक है? यह है हमारा रिपोर्टिंग वर्ग का सब्जेक्ट, जो तो first person के problem आई और भी है, वो reporting word के subject के अानुसार बदनेगे, okay? इसके बार, second person का pronoun, second person का pronoun होता है you, second person का pronoun होता है you, तो वो reporting verb के object के अज़र यानि रहाँ पर जोब होगा, set के बार, reporting verb के object के अज़र बजलते हैं, ठीक है, first person के I, we reporting verb के subject के अज़र और second person या या you जो है, reporting verb के object के अज़र बजलते हैं, third person में he, she, it, they, third person में को ही भी जेखने नहीं होगा, समझा गया, I, we subject के अज़र, you object के अज़र, और he, she, it, they, third person है, इनमें कोई change नहीं होता है, तो यह होगा भी हमारे इनके rule, इसके आगे के अभी more पढ़ेंगे, इसके इनके, students हमा भी एदेखिए ही, change of pronouns, ठीका है, first person के जो pronouns हेरा, I or we, लो के से जेरा I का अभी मारे, और मेar, डी अवर और अस. तो second person को प्रणाम मैं, यू तो यू जो वर्स, गार और third person प्रणा मा प्रणाम नहीं, गी, she, it, say, और प्रणा धी, she, it, say, गी, नि believer in reflection, इक में Lean, she, Kaiser, गारि और अप्र रे, प्रणा दे, जी दे का दे, इतना मैं, यह जाए हम अच्क, कि आगी हैं, आई हम अच्छ पसफिकन का रॉट साट साट ऑडार सबसिले, भी से बत तो सबस्छ परस के प्रोणाउनों है, हो सबस्छल के अब क्या आ जाता क्या हो, शी आ जाता кноп तो यह जिसके सब sentence करेंगे, यह आपके लिए clear होते हैं, आपने यह table इस इतने किसमने node group पे node कर देनी है, जिससे कि आपने इसी नहीं समझें, आप एक पर इसने node पे आप साइट को जाती हूँ, इस table को उच्छे से देखेगा, और इसे node कीचीगा. और इस आपने इस देखेगा, आप मारे फर्स परसन, सेकंड परसन और थर्ड परसन किस प्रनासर चेट होते हैं, अब हम आगो होगे, तो इसको प्रनाच चेंड होगे, उनके लिए क्या रोगा, देखें, आप लड़ी reporting पर, यह आपर आगे बारी है, यह पास चेंड हो, या यहाँ पर क्या हो, पास चेंड हो, तो recorded speech का tense भी past में चला जाता, जैसे बाते कि end किसमें चला गया, वार, तो recorded speech का tense भी past tense में बदर जा जाता, understood? अगर यहां पर फास्टंस है, ईक चाल सेट दिया है, यह पास्ट है, तो यह हमारा किसके रहेगा पास्टो प्राइगा. अगर प्रजयर्ट टेंच में हो, से डियाओ, से डियाओ, ना से डियाओ, या से डियाओ, से डियाओ, तो अमारी या फिर फिर्चर टेंच में आपर, शी मिल से, ठियाओ, ठिक है? तरिफे से पीछे 10 गें होग जा रह रिपो है दिविन पुर सी नहीं होता, इतने पिजक्त या पुर हो है, तो से बिछे गेंठ के नहीं होता,ативकिस है उतना गहां बताऊढ़ा में अब क्टेंग के सउमें लिर्फोर और के अब गाता लिउन पूर्टात थे थे तो एहां का अब आपने को भी जोस्टूप में उता लिए, तब तक आप इस वीडियो को देखके इतना समझो, ताकि इस मैक्स वीडियो को आपको इसीली समझा सकते। ओके पूरते हैं।